मैं सहमे बहम में गिर रही थी आज, बरम मेरा सब टूट लिया। जिस दिन ते माँ तू मर गई मेरा सिर पियर ते उठ लिया। सहमे बहम में गिर रही थी आज,
भरम मेरा सब टूट लिया। जिस दिन ते माँ तू मर गई मेरा सिर पिहर ते उठ लिया। सहमे बहम में घिर रही थी आज, भरम मेरा सब टूट लिया।
सुनो, चीता कैसेट कंपनी के माध्यम से आप सभी भक्तों की सेवा में एक मध्यम वर्गीय परिवार की सुंदर सी कहानी आप सभी भक्तों के सामने प्रस्तुत की जा रही है, जिसके गायक कलाकार narendra kaushik समचाना वाले वह साथी और जिसके लेखक हैं आप सभी भक्तों की दिलों की धड़कन, आप सभी भक्तों की दिलों की पहचान महाराज कृष्ण जी गिरावड़ निवासी। सज्जनों, एक परिवार जिसमें दो भाई एक बहन, स्वर्ग जैसा नजारा उस परिवार में देखने को मिलता है। आपस में भाई बहनों का बहुत प्यार होता है, बहुत प्रेम होता है, बड़े प्यार से उस परिवार का गुजर चलता है। सज्जनों, वो बहन जवान हो जाती है, माता पिता और भाई बड़े लाड चाव से अपनी बहन को घर से विदा कर देते हैं। बड़ा प्यार का समय आता है, बेटी की घर में एक नंदलाल जन्म लेता है और बेटी को ऐसे समय में अपने पीहर से बड़ी आस होती है। माँ को चिट्ठी मिलती है, तेरी बेटी के घर में नंदलाल हुई, बड़ी खुश होती है। भाइयों से कहती है कि भाई तेरी बहन के घर में नंदलाल हुई है, बड़ी खुश होती है उसकी भाभी और उसके भाई भी। सजनों, माँ कहती है कि बेटा, कहते हैं जो अपनी बहन को दान पुण्य करता है परमात्मा उसको हजार गुना देता है, और जो बहन का मान सम्मान करता है उसकी जय जयकार होती है। उसके भाई भी बड़े अच्छे होते हैं, उसकी भाभियां भी अच्छी होती हैं। कहते हैं माँ हम बैठे हैं ना, तू किस बात की चिंता करती है? तो माँ कहती है बेटा मेरा कोई भरोसा नहीं, मैं न जाने कितने दिन की मेहमान हूँ, वैसे भी बीमार रहती हूँ, लेकिन अपनी बहन की कदर को मत भूलना। कैसे एक भजन के द्वारा वो माँ अपने बेटों को शिक्षा देती है, सुनिए इस भजन के द्वारा।
होदी बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो स। धन घटता ना दान करे तै सत की राही हो से। होदी
बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से, धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से। दी बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से, धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से।
दसवां भाग धर्म में लागे फेर अगत में मिल जा, लिया दिया आ गया जाते घोर मुसीबत टल जा।
लिया दिया आ गया जाते घोर मुसीबत टल जा।
देख पड़ोसी हो, देख पड़ोसी जल जा हद से बारी अंगाई हो से।
घटता ना दान करे ते सत की राही हो से, दी बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से, धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से।
की बार त्योहार कोथड़ी सीधा बाई के लावण की।
बार त्योहार कोथड़ी सीधा बाई के लावण की।
झूल घले जब हो, झूल घले जब सामण की ना घणी तसाई हो से।
घटता ना दान करे ते सत की राही हो से, दी बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से, धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से।
बात पीड़ या छुछकते कोई कर मायाड़ा देश, न्यारा न्यारा भाग सभी का इसमें शाना केस।
न्यारा न्यारा भाग सभी का इसमें शाना केस।
सहम बुराई हो, सहम बुराई ले से फिर के भाभी बाई हो से।
घटता नादान करे ते सत की राही हो से। बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से। धन घटता नादान करे ते सत की राही हो से।
हर नंदी का भाई बन कृष्ण ने बात भरा था, बड़ी सभा में धर्म भाण के सिर पे हाथ धरा था।
बड़ी सभा में धर्म भाण के सिर पे हाथ धरा था।
वो कृष्ण लाल हो, कृष्ण लाल काट ले छंद ने के कविताई हो से।
धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से। दी बेटी ने लेन देन की मान बढ़ाई हो से। धन घटता ना दान करे ते सत की राही हो से।
सुनो, अब भाई भावज अपनी मां से कहते, मां हमारी बहन हमको दिल से प्यारी है, हम अपनी बहन के लिए प्राण न्योछावर कर देंगे। और किस प्रकार से अपनी माँ की धीर बंधाते, माँ तू चिंता मत कर, हम अपनी बहन के प्यार को अपने दिल से कभी भी नहीं भुलाएंगे। और वो भव्य कहती है कि माँ ननदी हमारी कितनी अच्छी है, भला हम उसके साथ पूरी उम्र बहुत अच्छा व्यवहार करेंगे, हमें पैसे दो, हम पीढ़ी का सामान लेकर के बाजार से आते हैं। किस प्रकार से खुश होती हैं और वो भाभियां कैसे गाती हैं, सुनिए इस वन के द्वारा।
मेरी ननदी ने बेबे हीरा मल जाम्या, बेली तुम्हारे घरी आई हो राम।
मेरी ननदी ने बेबे हीरा मल जाम्या, बेली तुम्हारे घर आई हो राम।
फूला रे फूला मेरा ससुरा है हांडे, राजी ते हो रे दोनों भाई हो राम।
फूला रे फूला मेरा ससुरा है हांडे, राजी ते हो रे दोनों भाई हो राम।
बाजी है भाजी बाबी गई सुने रे के, गड़ देने हंसली कड़ुली राम।
बाजी है बाजी भाभी गई सुने रे के, गड़ देने हंसली कड़ुली हो राम।
नणदल का पेंडल री सासू के झुमके, ससुरे की गड़ दे गुठी हो राम।
नणदल का पेंडल री सासू के झुमके, ससुरे की घड़ दे गुठी हो राम।
मेरी ननदी कह बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तो मारे घरी आई हो राम।
मेरी ननदी ने बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घर आई हो राम।
चांदोरी पथरी हाथ नजरिए, पैर का महारा ललना हो राम।
चांदोरी पथरी हाथ नजरिए, पैर का मारा ललना हो राम।
बाजी तो बाजी बेबे गई खाती के, ललने का घड़े दे पलना हो रहा। हमें
बाजी तो बाजी बेबे गई खाती ते ललने का घड़े दे पलना हो रहा।
मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्मा, बेली तुम्हारे घरी आई हो रहा। हमें
मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घर आई हो रहा।
मक्खन मड़ाई के सूटे पड़ाए, जेठे का काम बड़ी लाई हो रहा। हमें
मक्खन मलाई के सूटे पड़ाए, जेठे का काम बड़े लाई हो रहा।
देवर का सूट दूरानी की साड़ी, सासू की घगरी सी माई हो रहा। हम
देवर का सूट दूरानी की साड़ी, सासू की घगरी सी माई हो रहा।
मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घरी आई हो रहा। हमें
मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घर आई हो रहा।
चारों ते पल्ले बेबे पीले रंगाए, बीच में सतिया कढ़ाया हो रहा। हमें
चारों ते पल्ले बेबे पीले रंगाए, बीच में सतिया कढ़ाया हो रहा।
तड़के जावांगे बेबे सुमोहे कर लो, सबके रिसन की माया हो रहा। हमें
तड़के जावांगे बेबे सुमोहे कर लो,
सबके रिसन की
माया हो रहा।
हमें मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घरी आई हो राम।
मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घर आई हो राम।
फूला रे फूला मेरा ससुरा है हांड, राजी ते हो रे दोनों भाई हो राम।
फूला रे फूला मेरा ससुरा रे हांड, राजी ते हो रे दोनों भाई हो राम। मेरी ननदी के बेबे हीरा मल जन्म्या, बेली तुम्हारे घर आई हो राम।
सुनो, दोनों भाई माँ का आशीर्वाद लेके और अपनी बहन के घर पीड़िया लेके पहुंच जाते हैं। अपनी बहन के दर्शन करके बड़े खुश होते हैं। बहन भी भाइयों के दर्शन, भाभियां के दर्शन करके फूली नहीं समाती। और किस प्रकार से आस पड़ोस की जो लुगाई आई थी खुश होकर के अपने पीहर की बड़ाई करती हैं, कैसे गाती है बहन के द्वारा रखूंगा, सुनिए कैसे। किसी जगमग जगमगी हो रही, किसी
जगमग जगमग हो रही,
तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर कहाँ।
तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का।
वो किसी
जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का।
हाँ देख डोर डसी पालना,
यो देख डोर डसी पालना,
झूलेगा मारा लालना,
झूलेगा मारा लालना।
भावज की देख परीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का।
भावज की देख परीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का।
किसी
जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत, पीड़िया दिया बड़े जोर का।
अंगूठी झुमके हार से,
अंगूठी झुमके हार से,
बाबी ननंद ते प्यार से,
भाभी ननंद ते प्यार से।
आड़ देखी जा से नीत पीड़िया दिया बड़े जोर का,
अड़ देखी जा से नीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। किसी जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का।
यो जोटा टकरी सूट से,
यो जोटा टक्कर सूट से,
नुन देख पड़ोसी फूक से,
नुन देख पड़ोसी फूक से।
या चली कसूती रीत पीड़िया दिया बड़े जोरी का,
या चली कसूती रीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। किसी जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का।
इका जेठ जड़ावा नाम से,
इका जेठ जड़ावा नाम से,
यो मखन मड़ाई कचे श्याम से,
यो मखन मड़ाई कचे श्याम से।
यो देख मुकदमा जीत पीड़िया दिया बड़े जोरी का,
यो देख मुकदमा जीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। किसी जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का।
खड़े कृष्ण चंद्री बान से, खड़े कृष्ण
खड़े कृष्ण चंद्र भान से,
ये बीच में श्री भगवान से, ये बीच में श्री
ये बीच में श्री भगवान से।
रखे प्यारों पल्ले चीत पीड़िया दिया बड़े जोर का,
रखे चारों पल्ले चीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। किसी जगमग जगमग हो रही, किसी जगमग जगमग हो रही, तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम गाओ लुगाइयो गीत पीड़िया दिया बड़े जोर का। तुम
सुनो, इसी तरह समय बीतता गया, भगवान की लीला शुरू होती है। भगवान की करने से उस मां की मौत हो जाती है। मौत होते ही दोनों भाई न्यारे न्यारे हो गए। आधा आधा मकान ले लिया, आधा आधा पैसा, आधे आधे खेत बांट लिए, और जो उनके पिता थे उसको भी बांट दिया जाता है। छह महीने के लिए बड़े के पास, छह महीने के लिए छोटे के पास। और बहन को तो बिल्कुल भूल गए। बहन नाम की चीज उनके दिल और दिमाग पर आती नहीं। सुनो, इस प्रकार वो बहन कोथली सीधे की बाट देखें और वो नहीं जाते तो उसे चिंता लगती है कि मेरे पीहर में क्या हो गया, तो मुझे तो कुछ अजीब सा लगता है, न जाने हमारे परिवार में किसी की नजर लग गई हो। एक दिन इसी चिंता में बैठी हुई थी, उसकी पड़ोसन ने आके पूछा, हे बेबे, हे तू आज बड़ी चिंता में बैठी से की बात से? तो वो क्या कहती है, सुनिए इस के द्वारा। है के बूझेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मरगी ना फेटण आए भाई है।
के बूझेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मरगी ना फेटण आए भाई है। के बूझेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मरगी ना फेटण आए भाई है।
एक साल का लंबा अरसा गिन गिन के दिन काटू है, दिल में झाल कसूती उठे बड़ी मुश्किल ते डाटू है।
एक साल का लंबा अरसा गिन गिन के दिन काटू है, दिल में जाल कसूती उठे बड़ी मुश्किल ते डाटू है।
के पूछेगी बात भाण में इस चिंता ने
खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है। के पूछेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
राजी खुशी का बेरा ना सो बात उठ रही मन में, सास ननद मेरा ताने मारे घमंड हो लिया है धन में।
राजी खुशी का बेरा ना सो बातें उठ रही मन में है, सास ननद मेरे ताने मारे घमंड हो लिया धन में।
के बूझेगी बात बाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई।
के पूछेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
नो कहने लगी कि बेबे हे मैं क्यों कर मान लूं मेरे भाई बुरे से, हे जब मैं घर आ जाऊं तो बेबे बेबे करके उनका मुंह भी सूख जाया करता, मेरे तो पहला रोटी खवा के बाद मैं रोटी खाया करती, आज ऐसा के जुल्म हो गया। विचार करती है कैसे।
बेबे बेबे कर कहीं उनका मुंह भी क्या करता है, कोथड़ी और सीधा मेरा एक न ऊ क्या करता है।
बेबे बेबे करके उनका मुंह भी क्या करता है, कोथड़ी और सीधा मेरा एक बिना वो क्या करता है।
के पूछेगी बात बहन में इस चिंता ने खाई है,
जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है। के बूझेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
सनो विचार करके रोने लागी, ने बोली बेबे हे हो सके से मेरी माँ मरे पाछे वे न्यारे हो गए हो और मेरी भाभी जो से उनके मन में खोट आ गया हो। हे मने तीन जो मेरे भतीजे उनकी घनी याद आवे से, मैं तो देखे बेबे लेन देन की भी भूखी को ना, जे एक बात मिल जाए मेरे तो उससे मैं शांति हो जा। कैसे बुलबुल के से तीन भतीजे याद घने मेरे आवे से, लेन देन की भूखी को ना एक बे मिल कह जावे से। बुलबुल के से
तीन भतीजे याद घने मेरे आवे से, लेन देन की भूखी को न बस एक बे मिल के जावे से।
हे के पूछेगी बात बहन में इस चिंता ने खाई है,
जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है। ये पूछेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
नो कहने लगी कि भाण आज तो मैंने इतना बुरा सपना आया कि जैसे मेरे पिताजी मेरे बाबुल का भी बुरा हाल हो रहा हो। हे मैंने सपने में वो रोता दिखा, भाण आज तो मेरे पीहर की घनी याद आ रही से। कैसे?
आए जाए ते राजी खुशी का रहे पाटता बेरा है, सुपने में भाई भावज दिखे रोवे बाबुल मेरा है।
आए जाए ते राजी खुशी का रहे पाटता बेरा है, सुपने में भाई भावज दिखे रोवे बाबुल मेरा है।
के बूझेगी बात बहन में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
के बूझेगी बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है।
सुनो, इस बात में कोई शक नहीं कि बेटी की कदर, बेटी का मान सम्मान इतने माँ जीव से ते पीहर में बहुत उसकी मान बढ़ाई हो से। सजनों, जब माँ पीहर में यानी कि भगवान के घर चली जाती है तो बेटी अपने आप को अकेला महसूस करती है। वैसे भी सच है कि माँ बेटी की ममता निराली होती है। जब बेटी पीहर में आ जाता माँ फूली नहीं समावे, कैसे हूक मार कर रोने लगी और माँ की याद दिल में आती है कैसे। पीहर हो से माँ की गेला मत न किसे की माँ मरियो, कृष्ण लाल नमन माता को हरदम ध्यान चरण धरियो।
पीहर हो से माँ की गेला मत न किसे की माँ मरियो,
कृष्ण लाल नमन माता को हरदम ध्यान चरण धरियो। के बूझेगी बात बहन में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए भाई है। के बूझेगी
बात भाण में इस चिंता ने खाई है, जिस दिन ते मेरी माँ मर गई ना फेटण आए।
सुनो, जब वो पीहर की याद में वो बेटी रोन लगी तो उसकी सहेली ने बोली, ये बावड़ी, ये जब पीहर की इतनी याद आ रही से तो नू कर एक दिन भाण तू अपने पीहर में होया। सजनों, वो बहन दिल में आस रख के, विश्वास रख के अपने पीहर में आ जाती है।
दोनों भाई को न्यारे देख के बेटी का दिल टूट जाता है। भाई के पास जाती है, उसकी भाभियां कहती हैं कि ननदी हम क्यों कर तेरे सीधा कोथली पहुंचावा, तेरे भाई तेरे बाबू ने सब कुछ जो धनमाल था बड्डे ताई दे दिया और मारे घर में तो इतनी गरीबी से हम तेरा सीधा कोथड़ा नहीं दे सकते। अब सजनों वो रोती हुई वो बेटी अपने बाप के पास जाती, कहती है पिताजी ये परिवार में क्या हो गया, किसकी नजर लग गई, ये आपकी भी क्या दशा होगी। छह महीने उस घर में रह से तू छह उस महीने उस घर में रह से, किस्सा पंचायती आदमी था, स्त्री गेला की बन गई। सजनों उसके पिता की आंखों में आंसू आ जाते, रोते हुए अपनी बेटी को क्या कहते हैं, सुनिए इस वन के द्वारा। सुन सुन के न बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
सुन सुन के न बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
जिस दिन ते तेरी माँ मर गई मेरी रे रे माटी होगी है। सुन सुन के न बात इनकी,
जिस दिन ते तेरी माँ मर गई मेरी रे रे माटी होगी है। सुन सुन के न बात इनकी।
रहूं बीमार है बेटी हो रहा सोला चार बेटी,
कुछ तो रहूं बीमार है बेटी हो रहा सोला चार बेटी।
कुछ तो रहूं बीमार है बेटी हो रहा सोला चार बेटी।
कुछ तो रहूं बीमार है बेटी हो रहा सोला चार बेटी।
कुछ इनका व्यवहार बेटी मौत की घाटी होगी है। सुन सुन के न बात इनकी,
कुछ इनका व्यवहार बेटी मौत की घाटी होगी है। सुन सुन के न बात इनकी,
सुन सुन के न बात इनकी
तबीयत खाटी होगी है। सुन सुन के न बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
सैनो न्यू कहने लग गया बेटी हितने आज आज इनके बोल सुने और मन ने देखने बेटी रोज रोज इनके बोल भी सुनने पड़े और मैं कुछ कर भी नहीं सकता। कैसे?
किसके मन की बात कहूँ है सुन सुन के ने जले लहू है।
किसके मन की बात कहूँ है सुन सुन के ने जले लहू है।
किसके मन की बात कहूँ है सुन सुन के ने जले लहू है।
किसके मन की बात कहूँ है सुन सुन के ने जले लहू है।
बोले से जब बोल बहू है गाती उचाटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी।
बोले से जब बोल बहू है गाती उचाटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
पिए जासू अपने गम ने को ना खबर पटन दी तुमने।
पिए जासू अपने गम ने को ना खबर पटन दी तुमने।
पिए जासू अपने गम ने को ना खबर पटन दी तुमने।
पिए जासू अपने गम ने को ना खबर पटन दी तुमने।
तू है देख ले जिंदगी मन ने क्यों कर काटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी।
तू है देख ले जिंदगी मन ने क्यों कर काटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
जिसा मिले उसा खालूं बेटी ईश्वर के गुण गालूं बेटी।
जिसा मिले उसा खालूं बेटी ईश्वर के गुण गालूं बेटी।
जिसा मिले उसा खालूं है बेटी ईश्वर के गुण गालूं बेटी।
जिसा मिले उसा खालूं बेटी ईश्वर के गुण गालूं बेटी।
किसका मैं बना लूं बेटी किस्मत छाटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी।
मैं किसका ना लूं बेटी किस्मत छाटी होगी है सुन सुन के ने बात इनकी। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है। सुन सुन के ने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है।
चंद्रबान गुरु के दर्शन आनंद आत्मा हो जा परसन।
चंद्रबान गुरु के दर्शन आनंद आत्मा हो जा परसन।
चंद्रबान गुरु के दर्शन आनंद आत्मा हो जा परसन।
चंद्रबान गुरु के दर्शन आनंद आत्मा हो जा परसन।
कृष्ण लाल रूख चंदन का सुख जाटी होगी है, सुन सुन कहने बात इनकी।
कृष्ण लाल रूख चंदन का सुख जाटी होगी है, सुन सुन कहने बात इनकी। सुन सुन कहने बात इनकी तबीयत खाटी होगी है, सुन सुन कहने बात इनकी तबीयत खाटी होगी।
सजनों, जिस बेटी ने पीहर में इतना प्यार देखा हो और फिर उसके पीहर में इतना दुख हो जा, माँ मरते सारा खेल बिगड़ जा, जणु किसे की नजर उस परिवार कर लागी हो। बेटी को माँ की याद आती है, पिता की हालत देख करके आंसू रोकने से नहीं रुकते और कैसे अपनी माँ को याद करती है, कदे पल्ले ते आंसू न पूछे, कदे मुंह न फेर के रोए, और कैसे अपनी माँ को याद करती है, भजन के द्वारा रखूंगा, सुनिए कैसे। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ आज तेरी याद सतावहरी। मैं इब के
जतन बनाऊं मेरी माँ आज तेरी याद सतावेरी। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ आज तेरी याद सतावेरी।
रहे उठ डंडूले मन मेरी,
रहे उठ डंडूले मन मेरी,
रहे उठ डंडूले मन मेरी,
रहे उठ डंडूले मन मेरी।
मेरे उठे जाल बदन मेरी,
मेरे उठे जाल बदन मेरी।
कितनी अपनी जान खपाऊं मेरी मानू मेरे मन में आवेरी।
कितनी अपनी जान खपाऊं मेरी मानू मेरे मन में आवेरी। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ आज तेरी याद सतावेरी। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ आज तेरी याद सतावेरी।
कित सुनती हो ते आ जारी, कित सुनती
होते आजारी,
कित सुनती हो ते आ जारी, कित सुनती
होते आजारी।
ना रहा पीहर में साझारी,
ना रहा पीहर में साझारी।
कुछ दुख सुख की बतलाओ मेरी माँ, धीरज कौन बंधावे री।
कुछ दुख सुख की बतलाओ मेरी माँ, धीरज कौन बंधावे री। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ, आज तेरी याद सतावे री। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ, आज तेरी याद सतावे री।
रोती सुबकती नू कहने लगी, माँ जब मैं अपने ससुराल तक तेरे आंचल में तेरी गोद में बैठा करती, पल भर में सारे दुखाने भूल जाया करती, लेकिन माँ आज ये पहाड़ बराबर हो गए। कैसे? तेरे प्रेम आंचल की छाया में माँ,
प्रेम आंचल की छाया माँ,
मन परमानंद सुख पाया माँ,
मन परमानंद सुख पाया माँ।
वो बचपन की तै लाऊं मेरी माँ, लाड तेरा भरमावे री।
वो बचपन की तै लाऊं मेरी माँ, लाड तेरा भरमावेरी। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ, तेरी याद सतावेरी। मैं इब के जतन बनाऊं मेरी माँ, आज तेरी याद सतावेरी।